हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं सीआईएसएफ में जो है हेड कांस्टेबल की वैकेंसी निकाली गई है बारहवीं पास कैंडिडेट्स के लिए। अगर कोई बंदा बारहवीं पास है और साथ ही साथ जो है वो स्पोर्ट्स पर्सन है या स्पोर्ट्स वुमेन है, वो भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे आपको जो है ट्रायल के बेस पे सिलेक्शन होने वाला है, मतलब कोई रिटन एग्जाम नहीं होगा, सीधे आपको जो है स्पोर्ट्स खिलवाए जाएंगे कि आप ट्रायल दीजिए, फिर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, फिर आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और लास्ट में मेडिकल एग्जाम होता है, आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाते हैं। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकल गई जीडी की, लेवल फोर की सैलरी होनी चाहिए, आप जो है इंडियन सिटीजन होने चाहिए, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास होनी चाहिए और साथ साथ इस डिसिप्लिन में से किसी भी डिसिप्लिन में आप जो है स्पोर्ट्स पर्सन होने चाहिए, तो ही आप जो है इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत ही शानदार वैकेंसी है, दो सौ से ज्यादा पद यहाँ पे रहने वाले हैं। आइए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए आपको इस वेबसाइट पे आना होगा। यहाँ पे आपको देखिए स्पोर्ट्समैन एंड वुमेन 2023 इसका ऑप्शन मिलेगा। ये करंट ओपनिंग यहाँ दिखा रहा है। अब यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है ना। तो फॉर्म भरने से पहले आपको एक नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब इस पर क्लिक करेंगे ना तो ये लॉगिन का ऑप्शन है, मतलब आप लॉगिन करिए, ठीक है ना। लॉगिन तब करेंगे जब आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड होगा, मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर होगा और पासवर्ड होगा। तो पहले आप क्या करेंगे, एक रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन यहाँ से होगा, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम लिखना है, दोबारा से नाम को लिखना है। फिर पूछ रहा है कि क्या आपने कभी अपना नाम चेंज किया, चेंज किया तो यस करेंगे और अपना जो है चेंज नाम को लिखेंगे, नहीं किया तो नो करेंगे। फिर यहाँ पे फादर्स नेम, फिर यहाँ दोबारा फादर्स नेम को लिखना है, मदर्स नेम, दोबारा मदर्स नेम को लिखना है, डेट ऑफ बर्थ, मतलब हर चीज़ दो दो बार लिखना है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, फिर यहाँ इस कैप्चा कोड को भरेंगे। इसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। जानकारी सबमिट करते हैं, आपकी पर्सनल जानकारी यहाँ पे शो होता है। आप एक बार अच्छे से वेरीफाई करेंगे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, दोबारा मोबाइल नंबर को अगेन यहाँ पे लिखना है। इसके बाद से ईमेल आईडी को लिखना है, फिर ईमेल आईडी को दोबारा कंफर्म करना है। इसके बाद यहाँ एग्री करना है और यहाँ पे आपको जो इस कैप्चा कोड को भरना है और सबमिट करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो जाता है और बोला जाता है कि आपके जो है मोबाइल ईमेल पे जो है यूजर आईडी पासवर्ड भेज दिया गया है। अब आपको लॉगिन करना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही लॉगिन करने के लिए यहाँ देखिए करंट ओपनिंग का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ साइड में इस पर क्लिक करेंगे तो आपका लॉगिन पेज। तो चलिए यहाँ करते हैं स्पोर्ट्समैन वुमेन, इस पर क्लिक। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड जो आपको मिला हुआ है, कैप्चा कोड भरेंगे और सबमिट करेंगे, आप जो है यहाँ से लॉगिन करेंगे। अब रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड कहाँ पे मिलेगा, तो आपको मेल पे मिला मिल गया होगा। अगर आप पहले से या रजिस्टर्ड हैं तो आप उसी रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं और फॉर्म आएगा, आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। अगर आपका बोला कि आपका ऑलरेडी जानकारी यहाँ पे है, आप रजिस्टर्ड हैं, तो फिर आपको लॉगिन करना होगा फॉरगेट करके, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज़ हम यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका देखिए दिखाएगा eligible sports person women apply for या ऑन बिफोर, मतलब इससे पहले इस दिन के बाद भी आप अप्लाई, मतलब इस दिन और इसके पहले आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देखिए क्लिक है टू अप्लाई, आप इस पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ लॉगआउट का भी ऑप्शन है, लॉगआउट भी कर सकते हैं। यहाँ जो है हेल्पलाइन नंबर दिखा रहा है, अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है फॉर्म भरने में तो हेल्पलाइन नंबर पर बातें कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जिसे क्लिक करेंगे इंस्ट्रक्शन खुलेगा, इंस्ट्रक्शन को पढ़ना है आपको, यहाँ पे कंटिन्यू करना है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आप जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि इंस्ट्रक्शन बहुत जरूरी है। यहाँ पे फोटो सिग्नेचर का गाइडलाइंस दिया हुआ है, ये भी आपको बहुत जरूरी है फॉर्म मतलब पढ़ना, क्योंकि अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो फिर आगे चल के आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाता है। तो फोटोग्राफ बोला गया कि 20 से 50 के भी होना चाहिए। हाल ही का फोटोग्राफ आपको यहाँ पे लगाना है जो कि 3 मंथ से ओल्ड नहीं होनी चाहिए। ये सब जो है गाइडलाइंस यहाँ पे दिया हुआ है, सिग्नेचर भी लगाना है। चलिए यहाँ करते हैं कंटिन्यू। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं आपकी जानकारी यहाँ पे आ जाती है। आप जानकारी को मिलाते हुए नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको कैटेगरी बताना है, आप ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, एससी एसटी या जनरल हैं, किस कैटेगरी से आते हैं, कैटेगरी चुनाव करेंगे। अब यहाँ पे आपको डोमिसाइल स्टेट, किस राज्य के निवासी हैं, जेंडर बताना है, मेल फीमेल क्या है, नेशनलिटी ऑलरेडी आ रहा है, name of the sports event, आप कौन से स्पोर्ट्स इवेंट की जो है जानते हैं, मतलब आप कौन से स्पोर्ट्स पर्सन है, यहाँ पे वो सारे स्पोर्ट्स पर्सन का नाम आ जाएगा जिसके लिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं। जैसे हमने यहाँ पे फुटबॉल चूज किया तो यहाँ पे फुटबॉल आ रहा है, इसको टिक कर देंगे। अगर आप क्रिकेटर हैं तो क्रिकेटर, जो भी आप हैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बता देंगे। अब यहाँ पूछ रहा है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आप सिविल हैं कि एक ऑलरेडी आर्मी पर्सन है। अगर आर्मी पर्सन है तो यहाँ पे आप आर्मी एजुकेशन डिटेल्स यहाँ पे पूछ रहा है, तो आर्मी ग्रेजुएट किए हैं तो या ट्वेल्थ किए हैं आर्मी से, या सिविल है तो सिविल आप नॉर्मल के लिए हैं तो सिविल में पूछेगा कि आप ट्वेल्थ पास हैं ग्रेजुएशन पास हैं, तो आप जो पढ़े वो बता देंगे। यहाँ पे आपका रिलीजन बताना है, आप हिल एरिया से आते हैं तो यस करेंगे। देखिए हिल एरिया क्या है ना कि छूट मिल जाती है हाइट में, अगर आप हैं हिल एरिया से बताएंगे, नहीं है तो आप इसे नो कर देंगे, अगर बताएंगे तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। एक बॉडी में पहचान बताएं, जैसे कि तिल का निशान, कटा का निशान, जो भी है, दो बताना है, एक और दो, और नहीं है तो नो मार्क भी आप यहाँ पे इस तरह से कर सकते हैं, लेकिन एक कम से कम आप बता दीजिएगा। यहाँ मोबाइल ईमेल शो हो रहा है, नीचे आएंगे, यहाँ एक आपको आईडी चूज करना है, इसमें से कोई भी आईडी प्रूफ हो सकता है। जैसे मैंने अब आधार कार्ड चूज किया, आधार नंबर यहाँ लिख देंगे। अगर हम पैन कार्ड चूज करें तो पैन नंबर यहाँ लिख देंगे, जो आप चूज करेंगे वो लिखेंगे। यहाँ आपको परमानेंट एड्रेस लिखना है, यहाँ पे अपना जो है विलेज, पोस्ट, यहाँ पे पोस्ट लिखिए, यहाँ पे राज्य चूज करिए, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, ये सब आपको लिखना है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है परमानेंट की तरह, तो इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा। अलग है तो अलग लिखेंगे। क्या आप एक्स सर्विसमैन है तो यस करिए, वरना नो करेंगे। Whether you are employee of government department या पब्लिक सेक्टर, ऑलरेडी आप एम्प्लॉय हैं गवर्नमेंट में या पब्लिक में तो यस नो में बताएंगे। आपके अगेंस्ट कोई जो है कोर्ट के द्वारा कन्विक्टेड किया गया है, नो यस बता देंगे। आप जो है डिसमिस किए हैं कि किसी भी सर्विस से, सेंट्रल गवर्नमेंट से, यस नो में बताएंगे।
आप जो है सर्विस दिए हैं टर्मिनेटेड वाइल द प्रोबेशन, आप जो है मतलब सर्विस के दरमियान टर्मिनेट हो गए हैं, कभी किसी भी मतलब सर्विस में जॉब कर रहे हैं तो आपको टर्मिनेट कर दिया गया, यस नो बताएंगे। अचीवमेंट बताना है आपको, जो आपने स्पोर्ट्स चुनाव किया उसका अचीवमेंट क्या है। आप नेशनल स्कूल गेम्स खेले हैं, इंटर यूनिवर्सिटी या नेशनल या इंटरनेशनल, तो स्पोर्ट्स पर्सन जो भी हैं आप अपने अकॉर्डिंग बता देंगे कि किस लेवल तक आपने खेला हुआ है। फिर जो है यहाँ पे आपको बताना है कि आपका नेम ऑफ टूर्नामेंट, टूर्नामेंट का प्लेस जहाँ पे टूर्नामेंट हुआ था, कब से कब तक आपने गेम खेला, अवार्ड आपने क्या जीता, gold, silver, bronze, first position, second, third, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बता देंगे और इसको ऐड कर देंगे। और आपने खेला हुआ है तो और भी यहाँ पे आप अपने अचीवमेंट के बारे में ऐड कर देंगे। Whether the date printed on the photograph taken, मतलब जो आप फोटोग्राफ यहाँ पे लगा रहे हैं उस पर डेट प्रिंटेड है, अगर है तो हाँ कर दीजिए, सपोज आपका नहीं है तो नो कर सकते हैं, तो अपने अकॉर्डिंग बता देंगे। तो यहाँ पे बोल रहा है whether the date printed on the photograph taken, photograph जो आपने लिया है उस पर जो है डेट प्रिंटेड है ये पूछ रहा है यहाँ पे, समझ रहे हैं ना। तो अब यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना है, फिर आपको यहाँ पे सेव एंड प्रीव्यू करना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपकी जो है एप्लीकेशन प्रीव्यू आएगा, मतलब आप जानकारी को वेरीफाई करें कि जो भी आपने जानकारी दी है सब चीज़ सही कि नहीं है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप नीचे आएंगे, यहाँ देखिए एडिट करने का ऑप्शन है, अगर नहीं गलती है तो आप इसको जो है टिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही आपका यहाँ देखिए सबमिटेड सक्सेसफुली हो जाएगा, ऑल इन्फॉर्मेशन में कंसर्न ओके कर देंगे। ओके करते ही अगले स्टेप में अब आपको यहाँ पे मैट्रिक का सर्टिफिकेट जो कि पीडीएफ में होना चाहिए, एक एमबी से कम होना चाहिए, यहाँ पे बारहवीं क्लास का सर्टिफिकेट और यहाँ पे फोटोग्राफ, यहाँ बोल रहा है duly date on photograph taken, मतलब जो है फोटो के नीचे डेट मेंशन होना चाहिए। ये यहाँ पे सीधी सीधी समझ लीजिए कि कब आपने फोटो खिंचवाया हुआ है, और थ्री मंथ से ज्यादा ओल्ड भी नहीं होना चाहिए। और ध्यान रहे जब आप फोटो के नीचे डेट दे रहे हैं तो वो लेटेस्ट होना चाहिए। सिग्नेचर आपको यहाँ पे अटैच करना है, यहाँ फाइल साइज सबका दिया हुआ है, डॉक्यूमेंट्स में आपको एमबी पीडीएफ में अपलोड करना है, एक एमबी से कम होना चाहिए। सिंपल है, फाइल चूज करेंगे, अपलोड पे क्लिक करेंगे, अपलोड हो जाएगा। फिर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इस तरह से आप सिग्नेचर फोटो सब अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू करनी है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपका जो है डॉक्यूमेंट सब अपलोड हो जाएगा। अब आपको ओके कर देना। ओके करते हैं आपको ये देखिए रीडायरेक्ट कर रहे हैं पेमेंट गेटवे की तरफ। अब यहाँ पे मेरे को बोल रहा है कि आप एलिजिबल नहीं है, फी एक्सेप्शन, आप मतलब आप फी से माफ है, मतलब ये कि मैं एस सी एस टी हूँ तो इसीलिए यहाँ पे जो है मेरे को फी नहीं लग रहा है। अगर आप जनरल ओबीसी से रहते तो आपको सौ रुपये का एप्लीकेशन फी जमा करना पड़ता है। लास्ट स्टेप फी पेमेंट का है, तो फी पेमेंट जमा करते उसके बाद जो है आपको यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है। मेरे को प्रिंट एप्लीकेशन पहले मिल गया क्योंकि मुझे फी नहीं लग रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने डिस्कशन किया कि आपको जो है सीआईएसएफ में जो वैकेंसी निकाली गई है कांस्टेबल की स्पोर्ट्स कोटा से, उसके लिए कैसे फॉर्म को भरना है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। और ये जो प्रिंट आउट है इसे निकाल के हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित रख लेगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन समय ये लगता है। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।